नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, अगर आपने भी hp pgt hindi का जो कमीशन अभी सात तारीख को हुआ है, ये वाला एग्ज़ाम दिया था, तो ये वाला वीडियो बिल्कुल आपके लिए ही है, क्योंकि इसमें हम इस पूरे क्वेश्चन को विश्लेषित करने वाले हैं। हालांकि इसमें हम अभी जो करने कर रहे हैं देखना, जो आपका सेकंड पेपर था जिसका जो लिटरेचर वाला पोर्शन है उसको, इसकी हम क्लासेस भी इससे पहले हमने लगवाई थी, तो इसलिए फर्स्ट प्रायोरिटी हमारी इसको रहेगी। और दूसरी चीज़ है, जो आपका पहला पेपर अगर अच्छे से क्लियर हुआ है तो कितनी परसेंटेज रहेगी, कितना जा सकती है कट ऑफ। तो मेरे हिसाब से जिस हिसाब से ये पेपर रहा है, I think fifty fifty five के आसपास तक जो है कट ऑफ रह सकती है, क्योंकि इतना भी आसान और इतना भी मुश्किल एग्ज़ाम नहीं था जो दूसरे वाला पेपर रहा है। बाकी जितने भी स्टूडेंट्स मिले उनसे अधिकतर स्टूडेंट्स का मानना ये था कि जो आपका पहला पेपर था वो थोड़ा सा उनके लिए मुश्किल हुआ। तो अगर किसी का पहले पेपर में थर्टी फाइव परसेंट बन रहा है तो वो मेरिट जो बनेगी आपके दूसरे पेपर के हिसाब से ही बनेगी। तो उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ही ये बात मैं यहाँ पर कह पा रहा हूँ आप लोगों के साथ कि अभी जैसे आंसर की भी आ चुकी है, हालांकि ये वाली वीडियो जो है ये बहुत लेट हम बना रहे हैं और बिल्कुल काफ़ी लेट तो हो ही चुके हैं, लेकिन फिर भी इसमें हम कोशिश ये करेंगे कि कहाँ से कौन से प्रश्न जो थे वो कैसे रखे गए थे और उन प्रश्नों के आधार पर हम लास्ट में फिर से ये चीज़ कोशिश करेंगे कि कितना तक जो है एक स्टूडेंट इसमें अच्छे से कर सकता था और कितनी कट ऑफ जाने की संभावना है। तो जहाँ तक मैंने एनालाइज़ किया है और जितने भी स्टूडेंट्स से हम हमारी बातचीत हुई है तो उससे यही लग रहा है कि लगभग पचपन से साठ या इससे थोड़ा नीचे रह सकता है, ऊपर जाने की संभावना नहीं है कि साठ से ऊपर चली जाएगी मेरिट, क्योंकि अभी इससे पहले कॉलेज कैडर की जो परीक्षा हुई थी हिंदी की, उसमें हमने देखा कि इस पेपर की अपेक्षा वो पेपर थोड़ा सा आसान था। बावजूद उसमें हम क्या देखते हैं कि उसमें सिक्सटी या सिक्सटी टू के अराउंड जो जनरल की कट ऑफ थी वो इतनी रही थी। तो आप ये मान के चलते हैं कि चार पाँच परसेंट उससे नीचे ही रहने वाला है, क्योंकि उतना ज़्यादा प्रिपरेशन जो है एक पीजीटी का जो एस्पायरेंट है वो नहीं करता है। तो मेरे हिसाब से जो है इस पेपर में आपकी जो कट ऑफ है वो fifty five, fifty six, seven के आसपास ही रहने वाली है, इससे ज़्यादा नहीं जाने वाली है। बाकी अब हम इसमें देखते हैं कि कहाँ से कौन से प्रश्न कैसे रहे थे और क्या-क्या चीज़ें हैं। कोई ऐसा प्रश्न तो नहीं है जिसको आयोग ने जो है थोड़ा सा आपको गलत बता दिया है, तो उन चीज़ों को अब अभी हम देखते हैं। और अगर कोई प्रश्न गलत भी है तो उस पर आप कैसे क्लेम कर सकते हैं, ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए कि अगर कोई पॉइंट पॉइंट से रह रहा है तो वो भी उसमें आप क्लेम कर सकते हैं। तो चलिए इसमें ज़्यादा देर ना करते हुए हम प्रश्न को देखते हैं, उसके बाद हम दूसरा पार्ट जो देखेंगे इसका जो आपका आपका जो बीएड पोर्शन वाला है उसको अलग से लाएंगे। पहले पहले हम जानते हैं कि जो लिटरेचर वाला पोर्शन था वो कैसा रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए किस यूनिट से कितने प्रश्न पूछे गए थे, इसको हम थोड़ा सा देखते हैं। हालांकि यहाँ पर आप देखेंगे कि आधुनिक काल से लगभग ये पंद्रह से सोलह क्वेश्चन थे, मैंने यहाँ पर पंद्रह ही लिखा है, ये पर सोलह क्वेश्चन थे लगभग।
उनमें से फिर कहानी से संबंधित सात या आठ क्वेश्चन हैं। रीतिकाल से अप्रॉक्स हैं, ये देखना, एग्जैक्ट ऐसा नहीं है, एग्जैक्ट आप आगे मैंने सारे ही क्वेश्चन रखे हैं यूनिट वाइज कि किस यूनिट से कैसे कैसे प्रश्न बने हैं, वहाँ से आप इनको एनालाइज कर सकते हैं और कितने प्रश्न ठीक हो रहे हैं आपके वो आप बाद में खुद अभी आपने देख भी लिया होगा, आपके आंसर की आ चुकी है, है ना। तो वहाँ से आपने अगर नहीं देखा अभी तक तो एक बार फिर से चेक कर लीजिए कि, कि कितना आपका स्कोर बन रहा है। पहला पेपर आपका अगर क्वालिफाई अच्छे से हो गया है तो फिर दूसरे पेपर से आपकी जो मेरिट निर्धारित होगी, ये आप सब लोग जानते हैं। भाषा वाला पोर्शन इस बार बहुत ज़्यादा पूछा है देखना, क्योंकि वो आपको लगाया भी गया था, एडिशनली कुछ और चीज़ें जोड़ी गई थी। तो ये तेरह क्वेश्चन वहाँ से थे। नाटक से संबंधित प्रश्न जो पाँच प्रश्न थे, और नाटक से भी ऐसा है कि कुछ चीज़ें आपको जो निर्धारित नाटक हैं उनसे थी, कुछ जो आपके बाहर के थे, जैसे आपका लहरों के राजहंस वो आपके पाठ्यक्रम में शामिल नहीं था, लेकिन फिर भी मैंने पहले भी कहा था कि नाटक की उत्पत्ति, उद्भव, विकास से संबंधित प्रश्न बनेंगे, वैसा ही उपन्यास की उत्पत्ति विकास से भी रहेगा, और दूसरी जो आपका कहानी से संबंधित भी ऐसे ही प्रश्न रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ से भी पूछा गया था। आदिकाल से इस बार बहुत ज़्यादा प्रश्न नहीं थे, एक दो प्रश्न ही इसमें थे। इसमें भी पुष्पदंत से रिलेटेड एक प्रश्न था और एक आपका जो आदिकाल की भाषा को लेकर के या आदिकाल के को लेकर के जो हजारी प्रसाद द्विवेदी का कथन था वो पूछा गया था। भक्तिकाल से बहुत सारे प्रश्न थे, लेकिन अधिकतर प्रश्न इसमें क्या थे, जो आपकी निर्धारित रचनाएं थी, जो कविताएं थी, उनसे पूछा गया था। निबंध हमारे पाठ्यक्रम में चार शामिल थे, इसमें चार ही प्रश्न आपको पूछे भी गए हुए थे। साहित्य इतिहास से केवल एक ही प्रश्न था जो कि आपको पंक्ति से संबंधित पूछा गया था। काव्यशास्त्र से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन थे, दस क्वेश्चन थे, इनमें से दो प्रश्न थोड़े से मुश्किल आप लोगों के लिए हो सकते थे, जो कि आप ये कहेंगे कि डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं थे, वो थोड़ा सा समझ को विकसित करने वाले प्रश्न थे। तो ज़्यादातर इस बार का जो पेपर था देखना, वो ज़्यादातर कैसा प्रश्न पूछा गया था, जो डायरेक्ट क्वेश्चन होते हुए मतलब आपको सोच समझ के ही उन प्रश्नों को करना था। आपकी जो एनालिटिकल पावर है उसको मजबूत करने वाला जो प्रश्न ये था कि आप कितना एनालाइज कर पाते हैं चीज़ों को, वैसे ही प्रश्न, चाहे वो आपका निबंध से हो, चाहे कहानी से हो, चाहे उपन्यास से हो, ऐसे प्रश्न पूछे गए थे। तो उपन्यास से भी इस बार ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया था उपन्यास की ओर, केवल तीन ही प्रश्न पूछे गए थे, उनमें भी दो प्रश्न तो बिल्कुल आपके डायरेक्ट क्वेश्चन बनते थे कि कौन सा उपन्यास जो है वो किसका है। बाकी एक प्रश्न जो पूछा गया था कि आधार भूमि की जो दशरथ मांझी के जीवन को आधार मान करके लिखा गया उपन्यास था, उस पर आधारित था। बाकी उपन्यास से आपको निर्धारित उपन्यासों से भी प्रश्न नहीं पूछा गया था। इसके अलावा कुछ अन्य प्रश्न बनते हैं, चार पांच प्रश्न वो यहाँ से पूछे गए थे, जिसमें विमर्श साहित्य आ गया, जिसमें आपका रेखा चित्र आ गया, जीवनी आ गया, है ना, जैसे आपका घीसा से आया था एक रद्दा प्रश्न, ठीक है। तो ये यहाँ से पूरा का पूरा जो क्लासिफिकेशन था, जो वर्गीकरण है, वो यहाँ पर किया गया है। चलिए अब हम देखते हैं कि किसे कौन कौन से प्रश्न थे किस यूनिट से, उनको यहाँ पर हमने क्लासीफाई करके ही रखा हुआ है देखना। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर जो प्रश्न है वो है आधुनिक काल से। आधुनिक काल से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे गए थे। तो पहला प्रश्न है देखिए कि किस विकल्प में दिए गए सभी कविता संग्रह केदारनाथ सिंह के हैं। तो ये प्रश्न वैसे आप हिंदी साहित्य के इतिहास में हमेशा पढ़ते ही हैं, जब हम आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल इस तरीके से इसको पढ़ते हैं आधुनिक काल, तो आधुनिक काल में केदारनाथ सिंह जो है ये किस युग के लेखक हैं आप सब लोग जानते हैं कि ये हैं आपका जो प्रयोगवाद के अंतर्गत आने वाला जो तीसरा सप्तक के लेखक हैं देखना उसमें ये आते हैं। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है देखिए कि यहाँ से देखो, सृष्टि पर पहरा, टॉल्स्टॉय साइकिल, अकाल में सारस, ये इसका जो है राइट आंसर हो जाना था। चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं कि आगे क्या है। असाध्य वीणा में सर्जना के लिए मूलभूत आवश्यकताओं के क्रम में गौण कौन सी चीज रही है। तो इसमें आपका जो ताल है, लय, छंद और स्वर, ये जो है असाधारण अधिकार रहा इसका, ये वाला प्रश्न हो जाना था। अगला प्रश्न पंद्रहवां प्रश्न है जो आधुनिक काल से संबंधित था। तो इसमें क्या पूछा गया है देखिए कि फैंटेसी का उपयोग करने वाले प्रसिद्ध कवि, ये तो बहुत आसान सा क्वेश्चन था, ये था गजानन माधव मुक्तिबोध। मुक्तिबोध के बारे में जब पढ़ा आपने उस वक्त आपने ये चीज़ें देखी होगी। जहां तहां दगने लगी शासन की बंदूक, दोहे की प्रथम पंक्ति। यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने जो इसको कविता की प्रथम पंक्ति कर लिया था, ये था आपका दोहे की पहली पंक्ति। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर था वो क्या था आपका, ये था सत्य स्वयं घायल हुआ, गई अहिंसा चूक, जहां तहां दगने लगी शासन की बंदूक। तो डी ऑप्शन इसका था। हालांकि बहुत सारे लोगों ने खड़ी हो गई हो गई चांप कर कंगालों की हुक, ये कविता की प्रारंभिक पंक्ति थी, ना कि दोहे की प्रारंभिक पंक्ति। तो थोड़ा सा आपको इसको समझ के करना था। चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं। अगला प्रश्न है इसमें बत्तीसवां प्रश्न। आप प्रश्नों की गिनती भी करते रहिएगा साथ साथ में कि भाषा वाले सॉरी आधुनिक काल वाले पोर्शन से कितने प्रश्न जो हैं यहाँ पर रखे गए थे। रक्त बुद्धि से अधिक बली है अधिक ज्ञानी भी, यहाँ पर पूछा है कि ये कथन किसका है। तो ये जो था देखिए ये था आपका ऑप्शन नंबर सी, उर्वशी का कथन। उर्वशी आप सब लोग जानते हैं कि गीति नाट्य है, ये किसका है, रामधारी सिंह दिनकर का। तो पाठ्यक्रम में शामिल है, इसका तृतीय अंक वहां से ये पूछी गई थी। कामायनी में श्रद्धा को देखने पर मनु को कैसी लगती है वो, तो ये था घन तिमिर में चपल की रेखा। तो थर्टी नाइन का जो होना चाहिए था ये क्या था आपका ऑप्शन नंबर सी। तो ये भी पाठ्यक्रम में शामिल ही थी। उसके बाद आता है प्रगतिवाद की प्रवृत्ति, न जाने कितनी ही बार हमने इसको पढ़ा था, ये तो आसान सा क्वेश्चन था देखना। अगला प्रश्न है भारतेंदु हरिश्चंद्र के काव्य की विशेषताएं। भारतेंदु युगीन विशेषताएं भी हमने पढ़ी थी, मतलब जो भारतेंदु युगीन विशेषताएं वही यहाँ यहाँ पर भी होनी थी, ये भी हमने सारी चीज़ें लगभग लगभग पढ़ी हुई थी, तो इसमें भी कोई ज़्यादा मुश्किल वाली बात नहीं होनी चाहिए थी। वह मादकता ही क्या जिसमें बाकी न रह जाए जग का भय। 52 का देखिए यहाँ पर जग के भय का मतलब है कि जो रूढ़ियाँ हैं, उसके नैतिक मूल्य हैं, नैतिकता, नैतिक जो चीज़ें हैं उनको अस्वीकृत किया गया है, क्योंकि ये हालावादी कवि रहे हैं हरिवंश राय बच्चन, ये हम सब लोग जानते हैं, उन्मुक्तता की बात करते हैं देखना ये। इसके अलावा अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से विकल्प सही सभी रचनाएं एक कवि की ही हैं। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे कि काव्य वाले पोर्शन से जो एक ही कवि की हैं, तो ये सारी किसकी हैं, अज्ञेय की रचनाएं हैं, बाकी यहाँ पर अलग अलग लेखकों की हैं। तो ये भी आसान सा प्रश्न था, मुश्किल नहीं था। नीचे अगर आप देखते तो दो दो रचनाओं की, रचनाकारों की रचनाएं आपको मिलती। निजता के अतीत अतीव आग्रह के कवि अज्ञेय, इसको हमने लाइव क्लास क्लासेस में पढ़ा था। जितनी भी अज्ञेय की उपनाम रहे हैं वो सारे के सारे उसमें रखे हुए थे, देखना अगर आप स्टडी मटेरियल चेक करेंगे तो वहाँ पर आपको मिल जाता। मैं पूछता हूँ तीसरा आदमी कौन है, मेरे देश की संसद मौन है। तो यहाँ पर बोल रहा है कि रोटी और संसद के उपयुक्त काव्यांश में अंतिम पंक्ति में व्यंजना क्या है, तो यह प्रश्न जो है ये कार्यसूची में नहीं है, यहाँ पर ये वाली इसका सही आंसर था। प्रिय ने कहा था प्रिय पहले ही फूला यह भीति जो थी इसको तुम्हारे पदाघात की। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि साकेत, साकेत भी पाठ्यक्रम में शामिल रचना रही है, देखना। तो यहाँ पर ये किसके फूलने की बात कर रही है, अशोक के फूल की बात यहाँ पर हो रही है। ब्रह्मराक्षस लंबी कविता मुक्तिबोध की, एक बार फिर से यहाँ पर पूछा गया है कि इसमें नरेटर ब्रह्मराक्षस का सजल उर शिष्य क्यों होना चाहता है, उसके अधूरे कार्य को तर्कसंगत निष्कर्षों तक पहुँचाने के लिए। ठीक है, अगला देखते हैं हम इसमें क्या हो, होगा। अगला है स्रोत स्मृति में उपमेय उपमान उपमान के संदर्भ में जो गलत युग्म है वो कौन सा नहीं है। तो यहाँ पर आपको स्रोत स्मृति को सिर्फ थोड़ा सा एक बार रीड ही करना था और ये प्रश्न आपका निकल जाना था। भिन्न भी हूँ मैं गीत के संदर्भ में कौन सा समुच्चय जो है वो असंगत है। तो यहाँ पर जो सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन है देखिए इसका था ऑप्शन नंबर सी मधुर उर फूल, ये भी पाठ्यक्रम में शामिल कविता रही है। तो ये आपके काव्य यानी कि आधुनिक काल से संबंधित जितने भी प्रश्न थे, लगभग सोलह प्रश्न हुए ये यहाँ पर। अब इसके बाद आता है भाषा से संबंधित जो प्रश्न पूछे गए हैं वो कौन कौन से थे। वर्तनी की दृष्टि से गलत, देखिए श्राप जो है, शाप, इसका जो शुद्ध वर्तनी होती है ये है शाप, है ना, बाकी यहाँ पर गलत होंगे। आगे हैं यहाँ पर फूंक फूंक पर कदम रखना, ये आप सब लोग जानते हैं, इसको बताने की क्या ही आवश्यकता है। नए नए बने राज्यों में मातृभाषा हिंदी वाला राज्य कौन सा नहीं है, तो ये आपका तेलंगाना हो जाएगा। अपभ्रंश की विशेषता इसमें से नहीं है। ये प्रश्न थोड़ा सा विवादित क्वेश्चन है, हालांकि आयोग ने इसका आंसर तत्समीकरण दिया हुआ है। अगर हम इसमें देखें कि अपभ्रंश की विशेषता जो नहीं है देखना, तो वो व्यंजन लोप होना चाहिए। व्यंजनों का लोप, हालांकि इसमें कुछ एक दो तीन व्यंजनों का लोप इसमें रहता है, ठीक है, लेकिन जो तत्समीकरण है ये इसमें रहा है, जो इसकी अंतिम अवस्था रही है वहाँ पर तत्समीकरण उसमें ज़्यादा देखने को मिलता है। परसर्ग प्रयोग भी रहा, द्वितीयकरण भी इसमें रहा है, लेकिन यहाँ पर आयोग ने इसमें ये आंसर दिया है, हालांकि इसमें व्यंजन लोप भी हो सकता था कि व्यंजन लोप इसमें नहीं है, ठीक है, तो, लेकिन आयोग ने ये किया है, तो आप चाहें तो इसको आप क्लेम कर सकते हैं। बाकी अगर आपको लगता है कि इसमें यही होना चाहिए आंसर तो वो आप मुझे बता सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, किस वाक्य में वर्तमान कालिक कृदंत के पुनरुक्त रूप से अतिशयता का प्रकाशन होता है? तो वो पढ़ते पढ़ते ऊब गया, यहाँ पर ये वाला। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए, मृत व्यक्ति के लिए अनुपयुक्त शब्द, तो ये तो पूर्ण प्रज्ञ मतलब जो पूर्ण ज्ञानी हो उसके लिए कहा जाता है। ये भी आसान प्रश्न था, वैसे ज़्यादा मुश्किल नहीं था। निम्नलिखित में से तत्पुरुष समास के अंतर्गत कर्मधारय रहता है, मेनली आपके चार ही समास हैं देखना। श्रोता को आश्वस्त और प्रभावित करने के साथ आत्मशक्ति और आत्म पारितोष की व्यंजना मैं खड़े खड़े तुम्हारा काम कर दूंगा, तो यहाँ पर आत्मशक्ति की बात कर रहा है ना, और साथ ही साथ आत्म परितोष, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर प्राकृत और उनके केंद्रों का युग्म कौन सा सही है? तो शौरसेनी ये शूरसेन और मगध के आसपास, महाराष्ट्री जो है ये आपका कहाँ पर रही देखना, महाराष्ट्र में ही रही, तो ये दोनों क्या हो गए, गलत हो गए। अर्धमागधी भी आपके शूरसेन और मथुरा के आसपास का ही रही है, ठीक है। तो विदर्भ इसमें नहीं होगा, यानी कि पैशाची आपका क्या हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है सही हो जाएगा, जो कि आयोग ने भी सही माना है। अब इसके बाद यहाँ पर इस प्रश्न में थोड़ा सा फिर से एक विवाद वाली स्थिति मुझे लग रही है कि भाषिक विशेषताओं की दृष्टि से असंगत युग्म। अब देखिए जब भी हम ब्रज को पढ़ते हैं ना तो वो औकारांत नहीं है, ये ओकारांत होनी चाहिए थी, तो ये चीज़ यहाँ पर क्या है, आ, ये थोड़ी सी इसमें विवादित है, तो इस प्रश्न पर भी क्लेम हो सकता है अगर आप करना चाहें तो। तो इसमें ब्रज में जो ये रही है देखना, अवधि में संज्ञा के तीन रूप मिलते हैं, बिल्कुल सही बात है। भूतकाल के रूप में भा भई भयो आप वाले शब्द जो हैं वो प्रचलित रहे हैं, लेकिन जो ये आयोग ने बी इसका ऑप्शन दिया है अवधि में भविष्यकाल की सहायक क्रिया में, ये भी ठीक है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए पर थोड़ा सा विवाद है, हो सकता है या क्लेम करने की संभावना बन सकती है, क्योंकि जितनी भी पुस्तकें हैं उन सब में इसको ओकारांत बोला गया है, ना कि औकारांत, ठीक है, कि ओ से ये अंत हो रहा है, आयो गयो आयो घोष बढ़ो व्यापारी, ऐसी चीज़ें, ठीक है, बढ़ाऊ नहीं रहता उसमें, इस तरीके से। तो आप इस पर भी क्लेम करना चाहें तो कर सकते हैं। ये प्रश्न हमने पढ़ा हुआ था देखना कि हिंदी भाषा के प्रचार प्रसार का कार्य कहाँ पर रहता है, तीन सौ इक्यावन में, ठीक है। पापा ने कहा कि मम्मी बाजार गई हैं और दीदी कहती हैं कि वे सिनेमा गई हैं। उपयुक्त कथन में उपवाक्य, उपवाक्य मतलब जो यहाँ पर आ, मतलब दूसरे वाक्य को पूर्णता प्रदान करने के लिए जो एक वाक्य बनता है, जैसे आपका शब्द, शब्द से पद, पद से पदबंध, पदबंध से उपबंध, उपबंध से बंध, बंध से वाक्य, वाक्य से उप सॉरी उपवाक्य, उपवाक्य से वाक्य, ऐसे करके। तो पापा ने कहा एक, मम्मी बाजार गई हैं दो, दीदी कहती हैं कि वे सिनेमा गई हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर ये ठीक हो जाना था। नेक्स्ट है इंशाअल्लाह खां की रचना रानी केतकी की कहानी का दूसरा नाम क्या है। इसको हमने भाषा वाले पोर्शन में इसलिए रखा है देखना कि जब भी हम हिंदी की उत्पत्ति और विकास की बात करते हैं, उद्भव और विकास की बात करते हैं, तो वहाँ पर हम देखते हैं कि फोर्ट विलियम कॉलेज में संबंध रहा जो लल्लू लाल और सदल मिश्र। और कॉलेज के बाहर जो इंशाअल्लाह खान थे और जो सदा सुखलाल न्यास थे, उन्होंने बादशाह को क्या किया, सेवा की। तो इसलिए यहाँ पर इनकी रचना का नाम जिक्र आता देखना, जो रानी केतकी की कहानी, जिसका दूसरा नाम था उदयभान चरित, न जाने कितनी ही बार इसको देखा था आप सब लोगों ने। तो ये था आपका जो भाषा वाले पोर्शन से संबंधित प्रश्न, जो आपको लगभग लगभग कितने थे, बारह या तेरह प्रश्न इसमें पूछे गए थे। तो लगभग तीस प्रश्न यहाँ से थे, इनमें से आप लगभग ईजिली बीस या पच्चीस क्वेश्चन किए जा सकते थे, देखना थोड़ा सा समझने के बाद। अब भक्तिकाल से संबंधित प्रश्न बहुत ज़्यादा थे, भक्तिकाल से भी लगभग दस प्रश्न पूछे गए थे और इसमें वो आपके जो पाठ्यक्रम में शामिल रचनाएं हैं उनसे भी था और अन्य भी था। तो उत्तरकांड में तुलसी रामचंद्र के राज में जीतो शब्द किसको सुनाई देता है, ये था आपका मन के प्रति, ठीक है, तो इसके लिए कहा गया है देखना। इसके बाद आता है सखी संप्रदाय की एक शाखा, ये तो आसान था, निम्बारक संप्रदाय। आप सखी संप्रदाय से जरूर पूछते हैं, या तो ऐसा प्रश्न रहता है कि सखी संप्रदाय के प्रवर्तक, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा इस पर हट के पूछा गया था। हेरी माँ नंद को गुमानी महारे मनड़े बस्यो, तो यहाँ पर यह कह रहा है कि इस पद की व्याख्या करते हुए कहना गलत होगा कि इसमें क्या चीज़ है, तो गलत होगा कि इसमें उपमा का चमत्कार हमें कहीं पर भी इसमें देखने को नहीं मिलता। ये मीरा की पदावली से जो है यहाँ पर रखा हुआ प्रश्न था। इसके बाद आता है इन मुसलमान, ये भी आपने बहुत बार पढ़ा है कि ये पंक्ति किसकी है, ये आपके रसखान के लिए कही थी भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। नवधा भक्ति, ये भी यहाँ से मैंने देखी प्रश्न हमने बनाया था कि दशधा भक्ति का आगार, और मैंने बोला भी था कि यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, आपको देखना जरूर आता है। तो यहाँ पर गुण महिमा इसमें नहीं थी। ये किसमें आता है, नारद भक्ति का जो सूत्र है, जो एकादश भक्ति है उसके अंतर्गत आती है गुण महिमा। हालांकि कीर्ति पाद सेवन और स्मरण ये आपके नवधा भक्ति में ही आता है। एक दशधा भक्ति रहती है, उसमें भी आपको ध्यान रखना था। अब इसके बाद एक और प्रश्न आया यहाँ पर देखिए, ये जो आपका सूरदास से की पंक्ति है, ठीक है, इसमें पूछा गया है दिन प्रति जात सहज गोचारण गोप सखा लय संग, इन पंक्तियों में प्रमुख रूप से क्या है, तो ये रहेगा आपका ऑप्शन नंबर डी अनन्यता। अगला है यहाँ पर देखिए, नैन चुबही जस महावट नीरू तो ही बिन अंग लाग सर चीरू, नागमती वियोगखंड के उद्धृत। और परीक्षा से पहले मैंने आपको एक बात जरूर बोला था कि नागमती वियोग खंड को जरूर पढ़ के जाना है, मानसरोदक खंड मैंने बोला था कि उसको आप छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर नागमती वियोग खंड की पंक्ति पूछी गई है देखिए, और इसमें पूछा गया है कि किस महीने का वर्णन है, तो माघ महीने का वर्णन इसमें था, है ना। एक अचंभा देखा रे भाई ठाड़ा सिंह चरावे गाई, 67 जो यहाँ पर क्वेश्चन है देखिए, इसका भी क्या है, इसमें उलट बांसी, मतलब उल्टी सीधी बात की गई है, तो यहाँ से ही आपको समझना था कि ये क्या उलट बांसी है। अगला प्रश्न है, अगर इस्लाम न आया होता तो भी इस साहित्य का बारह आना वैसा ही होता। ये तो बहुत फेमस पंक्ति है, वर्ल्ड फेमस पंक्ति, किसकी है, हजारी प्रसाद द्विवेदी की। अष्टयाम सेवा में मैंने पहले भी बता दिया कि आठों प्रहरों की जो सेवा है उसे हम अष्टयाम सेवा कहते हैं, ठीक है, ये भी ज़्यादा मुश्किल प्रश्न नहीं था।
इसके बाद यहाँ पर भक्ति काल के प्रश्न हो गए समाप्त, दस प्रश्न ये थे। उसके बाद आता है काव्य शास्त्र से संबंधित प्रश्न जो भारतीय और पाश्चात्य से थे, देखना दस प्रश्न यहाँ से भी पूछे गए थे और ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ज़्यादा मुश्किल नहीं थे। दो प्रश्नों को छोड़ करके दो क्वेश्चन कौन से थे, हालांकि वो मुश्किल नहीं कह सकते आप उनको, ऐसा कह सकते हैं कि वो थोड़े से आपको आ, मतलब बारीकी से समझने की कोशिश करनी थी। तो रस चर्चा के अंतर्गत नवरस आप सब लोग जानते हैं, शांत रस है ये, ठीक है। इसके अलावा लोंजाइनस, एक तो ये प्रश्न था, बहुत सारे लोगों को थोड़ा सा ये मुश्किल लगा, लेकिन लोंजाइनस की अगर आपने पांडे वाली बुक भी पढ़ी होती तो वहाँ पर आपको सारी चीज़ें यहाँ पर मिल जानी थी, ठीक है, वहाँ से। तो साहित्य इतिहास के लिए अभी भी मैं कहूँगा कि पांडे की बुक को ही पढ़ सकते हैं आप, कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात उसमें नहीं है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि पांडे को पढ़ने से फ़ायदा नहीं है, लेकिन ये जो निर्धारित रचनाएं लगी हैं वो तो आपको पांडे में नहीं मिलेंगे, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन साहित्यिक इतिहास ग्रंथ आपको आधुनिक काल तक की सारी चीज़ें उसमें मिलेंगी, ठीक है। और आप इन प्रश्नों को भी देखेंगे तो कहीं ना कहीं वो मिलेंगे, सिवाय निर्धारित रचनाओं को। तो पाठ्यक्रम में निर्धारित जो रचना है वो तो अभी किसी भी बुक में नहीं मिलेंगी आपको, वो तो आपको टेक्स्ट पढ़ना ही पड़ेगा। जब तक टेक्स्ट नहीं पढ़ेंगे तब तक ये चीज़ें आपको आसानी से समझ नहीं आएंगी। आप ये सोचेंगे कि अब चार पाँच दिन में सारा टेक्स्ट कवर हो जाएगा, तो वो नहीं होना था। तो ये आप इस बात को समझ समझ के रखिए खुद भी। और जितने भी इसके बाद बहुत सारे लोग तो इतने ऐसे भी हैं जो ये कह रहे हैं कि अब हमने क्या क्या करना है, हमारा पेपर अच्छा नहीं हुआ है तो हम पढ़ना छोड़ दें। पढ़ना क्यों छोड़ दे रहे हैं? क्योंकि एलटी कमीशन का एग्जाम अभी इसके तुरंत बाद होने वाला है, ठीक है। तो अगला जो आपकी प्रिपरेशन होनी चाहिए वो अब इस तरीके की होनी चाहिए कि अब पेपर पूछने का जो तरीका है वो थोड़ा सा एनालिटिकल हो गया है। आप ऐसे नहीं कर सकते कि आप जो है डायरेक्ट क्वेश्चन पर ही ज़्यादा रिलाई करेंगे, तो आपको अब दोनों तरीके से पढ़ाई करना ज़रूरी हो गया है, ठीक है। पहले हम लोजाइनस से देखते थे कि उससे ऐसा ही प्रश्न पूछता था कि उदात्तवाद की अवधारणा किसने दी थी। अब इसने और ज़्यादा डिटेल से पूछ लिया कि भाई उदात्त के लेकर के इसके क्या क्या मत रहे हैं, वो आपको दिए हुए हैं बुक्स में, तो उनको भी साथ में पढ़िए, डिटेल से पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ से हमें ये चीज़ अब समझ में रखनी है इस पेपर को ध्यान में रखते हुए कि आगे अगर हम भविष्य में जा रहे हैं पेपर देने तो हमें अब बारीकी से चीज़ों को पढ़ना है, ना सिर्फ तथ्यों को इकट्ठा ही करना है बल्कि उसको विवरणात्मक तरीके से उसकी समझ को आपको बढ़ाना पड़ेगा और अपना जो पढ़ाई है उसको डिटेल से करना पड़ेगा अच्छे से, ठीक है। लोंजाइनस की मात्या जो मान्यताएं रही हैं इनके संदर्भ में जो असंगत कथन है यहाँ पर देखिए कि काव्य में विषय वस्तु का ही महत्व है, बाहरी तत्वों का नहीं, तो ये बात गलत है। तो काव्य की जो विषय, काव्य में जो है विषय वस्तु का महत्व भी रहता है और बाहरी तत्वों का भी, ये इसमें क्या हो जाना था, इसका असंगत हो जाना था। बाकी चीज़ें इसने कही हैं, आप चाहे पांडे वाली बुक को उठा के देख लीजिए, वहाँ पर थोड़ी थोड़ी इसकी दी हुई हैं इसकी जो बातें हैं देखना। भरत मुनि के रससूत्र में व्याख्या भाव का तो व्यापार न जाने कितनी बार पढ़ा आपने, भट्टनायक ने बोला था ये। वर्ड्सवर्थ काव्य भाषा के संदर्भ में पक्षधर नहीं थे, तो ये अभिजात्य वर्ग की भाषा को नहीं मानते थे, ये सामान्य जन की भाषा को मानते थे। बिल्कुल स्वाभाविक सी बात थी देखना, ये ये भी कोई मुश्किल प्रश्न नहीं था, ठीक है। ये सामान्य जन की भाषा, अभिजात वर्ग की नहीं करता था। संरचनावाद के आधारशिला सस्यूर आप सब लोग जानते हैं, थर्टी फाइव का ए ऑप्शन ही हो जाएगा देखना। आइए रिचर्ड्स के अनुसार काव्य का उद्देश्य आवेगों की विश्रांति, पांडे वाली बुक में सारे ही क्वेश्चन है, फिर आप कहेंगे कि नहीं पढ़ना उसको। दंडी सबसे पहले आए, सब लोग जानते हैं। वह काव्यानुशीलन करता व्यक्ति जिसमें रसानुभूति की क्षमता, अभिनव गुप्त के लिए किस शब्द का प्रयोग किया, सहृदय। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये जो आपका चौवालीसवां प्रश्न, और ये भी हमने डिस्कस किया हुआ था देखना।
और सभी गुणों का अंतर्भाव किसमें रहता है? ओज माधुर्य और प्रसाद गुण, यही था आपका ओज माधुर्य प्रसाद, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि काव्य की आत्मा रीतिरात्मा काव्य से वामन ने कहा था। भारतीय काव्यशास्त्र और पाश्चात्य काव्यशास्त्र बहुत ही आसान सा था देखना, यहाँ पर कोई भी मुश्किल वाली बात इसमें नहीं थी। तो ये थे दस प्रश्न जो कि काव्यशास्त्र से संबंधित थे। आई होप कि इन दस प्रश्नों में नौ प्रश्न तो आपके कहीं नहीं जा, जाते। हाँ, लोजाइनस को लेकर के आप थोड़ा सा कन्फ्यूजन में जरूर हो सकते थे, ठीक है। इसके बाद आता है कहानी से संबंधित जो प्रश्न है, देखिए शुक्ल ने हिंदी साहित्य का इतिहास में हिंदी की पहली कहानी के निर्धारण हेतु किस पत्रिका में प्रकाशित कहानियों को चुना? सरस्वती पत्रिका। तो यहाँ से साधारण सा प्रश्न था कि सरस्वती इंदुमती जो कहानी थी वो सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई और वहीं से आपको याद रख लेना था कि सरस्वती ही इसका आंसर हो जाना था। उदय प्रकाश की कहानी पीली छतरी वाली लड़की पढ़ी आपने, बहुत बार पढ़ी है। वापसी कहानी में रिटायर होकर उत्साह से घर वापस आए गजधर बाबू चीनी मिल में नौकरी करने क्यों चले जाते हैं? तो ये आपका समझ को विकसित करने वाला प्रश्न था, देखना, ऐसा नहीं है कि आपका कोई तथ्य पूछ दिया गया, ठीक है। तो ये अनुभव क्या करते हैं, पहले ये चाहते थे ना कि अपने घर वालों के साथ रहें और जैसे पहले माहौल होता था वैसा ही है, लेकिन अब चीज़ें जो है वो बदल चुकी है। अब उनको वैसा जो वैसी वैसा मान सम्मान वैसी जो चीज़ें हैं वो नहीं मिल पाती जो वो सोचते थे जब वो रिटायर हो रहे थे। तो इसलिए ये कह रहा है कि वे अनुभव करते हैं कि उनका अस्तित्व घर के वातावरण का हिस्सा नहीं बन सका। इसके अलावा ईदगाह कहानी में चित्रित जो वैषम्य की दृष्टि से असंगत युगम है वो कौन सा है? तो ये प्रश्न आई थिंक रिपीट हुआ है, किसी में पहले ये प्रश्न पूछा गया था। तो इसमें क्या है, नई और पुरानी पीढ़ी जो है इसमें नहीं दर्शाई गई है, ये चीज़ यहाँ पर आयोग ने सही मानी। रोज कहानी में बच गए की आवृत्ति में क्या है, तो ये एक रास्ता का भाव है कि उसकी ज़िंदगी जो मालती है उसकी ज़िंदगी में कोई ज़्यादा समरसता इत्यादि जो नहीं है सर, है ना, तो ये एक रस तरीके से ही चल रही है और वो घंटे ही मानो बेचारी गिन रही है, ठीक है। आकाशदीप कहानी में बुधगुप्त के विवाह प्रस्ताव के ठुकराने और उसके साथ भारत वापस न जाने की पृष्ठभूमि में चंपा के मन में चलने वाला द्वंद्व है, तो ये तो आपका प्रेम और वितृष्णा ही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आता है पत्नी कहानी की सुनंदा क्या चाहती है, तो वो पति के साथ भागीदारी चाहती है, ऑप्शन नंबर बी इसमें सही चीज़ें होनी चाहिए, आ, सही आ, था, ठीक है। एंड अ कहानी के लेखक कौन है, गंगा प्रसाद विमल। तो ये थे कहानी से संबंधित आपके जितने भी प्रश्न। यहाँ पर देखिए कुछ प्रश्न आपके पाठ्यक्रम से संबंधित थे, कुछ प्रश्न आपके जो हैं पाठ्यक्रम में जो शामिल रचनाएं नहीं थी, मतलब आपको हिंदी कहानी के उद्भव विकास से संबंधित था, इसमें आपका कहानी आंदोलनों से संबंधित, मैंने पहले भी बोला था कि इसको पढ़ के जरूर जाना है आपको, यहाँ से प्रश्न आता है। अब इसके अलावा निबंध और आलोचना से संबंधित कुछ एक प्रश्न है, देखना, ज़्यादा प्रश्न यहाँ से नहीं थे। निबंध आपके लगभग चार थे, चार निबंधों से पूछे गए थे और आलोचना से संबंधित आपके दो या तीन प्रश्न रहे हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा निबंध और आलोचना से सात प्रश्न यहाँ से पूछे गए हैं, देखना। तो यहाँ पर पूर्ण सिंह का निबंध आसान सा प्रश्न है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं था। कछुआ धर्म आप सब लोग जानते हैं किसका है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी का उपन्यास था।
शिवशंभू के चिट्ठे में संकलित वायसराय का कर्तव्य, इस प्रश्न पर भी आप जो है क्लेम कर सकते हैं। क्यों क्लेम कर सकते हैं? क्योंकि वायसराय के कर्तव्य शीर्षक में बाल मुकुंद गुप्त ने जो है भारतीयों की जनसंख्या का कहीं भी जिक्र नहीं किया है। ये इसके बाद इनका एक और आता है अगला जो क्रम है देखना, जिसका नाम क्या था, जिसमें इन्होंने बताया कि इसमें तीस करोड़ जो है इनकी जनसंख्या है। ये है पीछे मत फेंकिए, इस शीर्षक में इन्होंने क्या बताया है, इसके बारे में बताया है कि इसमें भारतीयों की जो संख्या है वो कितनी है, तीस करोड़ है। तो यहाँ पर आंसर तो तीस करोड़ ठीक है, लेकिन वायसराय के कर्तव्य शीर्षक में ये नहीं आया है, इस पर क्लेम हो सकता है। ये बात आप रेफरेंस दे सकते हैं कि ये सही नहीं है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है सिक्सटी थर्ड, और ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन था, इसको हमने अपने जो क्लासेस में भी देखे देखा था, ठीक है। इजी नहीं कह सकते, इजी उनके लिए हो सकता है जिन्होंने इनकी पंक्तियों को पढ़ा था, क्योंकि शुक्ल की पंक्तियाँ ना अक्सर ये सारी ही पंक्तियाँ जो पुराने पेपरों में पूछी गई हुई हैं पहले से ही। तो कविता स्वार्थ संबंधों के ऊपर उठकर लोक सामान्य भावभूमि पर ले जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट कथन था, ठीक है। हमारी वृत्तियों पर सभ्यता के आवरण चढ़ने पर कविता की आवश्यकता कम हो जाए, ये जो शब्द है यहाँ पर ये गलत है, है ना। यहाँ पर बोला इसने कि कवि कर्म जो है वो बढ़ता जाएगा, कविता की आवश्यकता भी ज़्यादा बढ़ती जाएगी, तो ये ऑप्शन बी होना चाहिए था आपका सिक्सटी थर्ड का, बाकी जाने की जरूरत ही नहीं थी आपको। और हृदय की मुक्ति साधना के लिए किया गया वाणी के विधान को ही हम काव्य कहते हैं, ये तो फेमस पंक्ति है इनकी, ये पहली और चौथी तो ज़बरदस्त पंक्तियाँ थी। इसके बाद आता है नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध, ये भी एक छोटा सा निबंध है देखना, ललित निबंध, उससे पूछा गया था कि इसमें क्या है। तो यहाँ पर क्या था आपका सिक्सटी फिफ्थ का ऑप्शन नंबर सी, संयम, त्याग, श्रद्धा और संवेदना, ये इसमें रहेगा। अब ये तो थे आपके कौन से संबंध, जो आपके निबंध से संबंधित चार प्रश्न। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या है, इसके बाद पूछा गया है देखना कि पुस्तक को लेखकों, लेखक युग्मों से सही कौन सी चीज़ें नहीं है। तो ये इनकी समीक्षात्मक पुस्तकें हैं। रस मीमांसा यहाँ पर रामचंद्र शुक्ल की है, आप सब लोग जानते ही हैं। नवरस गुलाब राय की, रस सिद्धांत नगेंद्र की, तो ये तो ठीक है। रस सिद्धांत और सौंदर्य शास्त्र ये निर्मला जैन की रचना है, यहाँ पर इनकी नहीं होगी, तो ये आसान प्रश्न था, मतलब आपको रचनाएं तो पढ़नी पड़ेंगी आलोचना से संबंधित। अब नई समीक्षा के केंद्र में किसे रखा गया है, तो यहाँ पर आप जब नई समीक्षा के बारे में पढ़ते हैं तो थोड़ा सा इसको आपको विस्तार से देखना, तो इसमें कृति को जो है वो केंद्र में रखा गया है, ठीक है। ये हो गया आपके दो प्रश्न आलोचना से संबंधित, तो यानी कि पांच छह क्वेश्चन आपके निबंध और इससे रहे आलोचना से संबंधित। अब नाटक से संबंधित जो प्रश्न थे आपके पाठ्यक्रम में, वो लगभग पांच प्रश्न यहाँ से पूछे गए थे। अंधेर नगरी पाठ्यक्रम में शामिल नाटक था, इसमें क्या पूछा गया है, जो सेवेंटीथ क्वेश्चन है देखिए ये आपका ऑप्शन नंबर, इसमें क्या क्या दिए हुए हैं। लोक भाषा तथा स्थानीय शब्दावली का प्रयोग बिल्कुल सही बात है, भाषा में व्यंग्यात्मकता और नाटक नाटकीयता तभी तो ये नाटक है। इसकी भाषा पर ब्रजभाषा का स्पष्ट प्रभाव, यस। इसकी भाषा प्राय पात्रों के स्तर के प्रतिकूल नहीं है बल्कि अनुकूल होनी चाहिए थी, और ये ऑप्शन इसका सही था, और ये आपके लिए आसान सा प्रश्न था। भारतेंदु से दो प्रश्न रहे हैं देखना, काव्य वाले संबंध में भी वहाँ पर क्या रहा कि भाषा के परिष्कार की जो बात हुई वो नहीं था, तो ये बात थी यहाँ पर। अंधा युग में अपने अस्तित्व के प्रति यहाँ पर बोला गया है कि जो अंधा युग था, अस्तित्व के अर्थ को क्रमशः खोने वाला जो व्यक्ति है वो सत्य का प्रतीक कौन सा पात्र है, तो ये संजय है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। मैं राजभवनों से डरती हूँ क्योंकि उनके लोभ से, ये जो प्रश्न आया है आपका चंद्रगुप्त नाटक से, तो यहाँ पर एक कथन रखा गया है, कथन तो पढ़ने ही चाहिए था आपको। ठीक है, तो पर्वतेश्वर के प्रति व्यंग्य यहाँ पर बताया गया है, देखना इसको आप एक बार देखिएगा। थर्टी सेवन का जो ऑप्शन नंबर बी है, मल्लिका के भीतर टूटने के लिए खुद को जिम्मेदार मानने की स्पष्ट अभिव्यक्ति करने वाला जो पात्र था ये था निक्षेप, ऑप्शन नंबर डी इसका सही था। अशोक घोष की रचना पर आधारित लहरों के राजहंस, यहाँ पर ये आपके पाठ्यक्रम में शामिल नहीं था, पाठ्यक्रम में शामिल था आषाढ़ का एक दिन, लेकिन यहाँ पर लहरों के राजहंस होगा इसका सही आंसर। आठवां सर्ग जो है कुमार संभव पर आधारित है, ठीक है, और आषाढ़ का एक दिन तो कालिदास पर है, एक कंठ विषपाई तो जो आपका शिव हैं उनके, है ना, ऐसे करके। दशरथ मांझी के जीवन पर आधारित उपन्यास, अब ये थे नाटक से संबंधित पांच प्रश्न, उपन्यास से दो तीन प्रश्न ही थे। देखिए पहला प्रश्न था दशरथ मांझी के जीवन पर, यहाँ पर ग्लोबल गांव का देवता, सूत्रधार और काला पहाड़, ये तो आपने देखे थे, लेकिन जो पहाड़ शीर्षक से था ये आपने नहीं पढ़ा था, तो इसमें आपको इसकी ओर ही जाना था। और जिन लोगों ने दशरथ मांझी मूवी देखी थी तो ये डेफिनेटली इसको ठीक कर देते। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पर सोलहवां जो प्रश्न है देखिए, साहित्य अकादमी पुरस्कार से पुरस्कृत इन्हीं हथियारों से, मतलब इसको देखने की जरूरत नहीं थी, आपको सिर्फ इतना देखना था कि इन्हीं हथियारों से किसकी रचना है, अमरकांत, ये औपन्यासिक कृति थी, अमरकांत इंपॉर्टेंट राइटर रहे हैं। ठीक है, सौंदर्य उपासक, तो ये ब्रजनंदन सहाय, डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ पर भी पूछा गया है कि कौन सा उपन्यास किसका रहा है। दैट्स इट, यही थे आपके उपन्यास से संबंधित तीन प्रश्न, यानी कि यहाँ पर दो प्रश्न तो ऐसे थे डायरेक्ट क्वेश्चन कि कौन सा उपन्यास किसका है, तीसरा आपका आधार से संबंधित प्रश्न पूछा गया था कि किस उपन्यास का आधार कौन रहा है। बाकी इस बार उपन्यास से कोई भी प्रश्न नहीं पूछे थे, आपके पाठ्यक्रम में आपको पांच उपन्यास लगे थे, लेकिन उनसे कोई भी प्रश्न आपको नहीं पूछा यहाँ से। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए, ये रीतिकाल से प्रश्न थे, केवल दो प्रश्न आपको पूछे थे, एक जो ये आपका कौन है, आपके घनानंद की पंक्ति है, और एक आपको पूछी थी जो कौन सी रही आपका जो बिहारी है उसके दोहे से संबंधित पंक्ति पूछी गई है। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि इसमें भावार्थ के संदर्भ में असंगत कौन सा है। ठीक है, तो इसमें जो राइट आंसर है देखिए यहाँ पर कि चातक को फंदे में फंसाओ तो फिर उसे मोह के कारण नहीं छोड़ना चाहिए। ठीक है, मोह के कारण नहीं है तो उससे मोह नहीं छोड़ना चाहिए, ये इसका भावार्थ था। इस तरीके से आपको ये याद रखना था। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद आया आपका किससे, ये है जो आपका उनचासवां प्रश्न है, देखिए ये दोहा संख्या 46 है, देखना किसकी, बिहारी की, उससे ये प्रश्न पूछा गया हुआ था। यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि नेत्रों के संदर्भ में खंजन पक्षी का उल्लेख किया गया है, तो बिहारी के दोहों में खंजन पक्षी का उल्लेख जो है वो किसके लिए हुआ, ये आपको याद रख लेना था कि ये था चंचल, चंचलता को व्यक्त करने के लिए। ठीक है, पक्षी की जो चंचलता रहती है। तो ये दो प्रश्न आपके किससे थे, रीतिकाल से थे। इसके बाद आता है साहित्य के इतिहास लेखन से संबंधित। तो साहित्य इतिहास लेखन से संबंधित ये जो प्रश्न रहा नलिन विलोचन शर्मा, तो यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रख लेनी है देखना कि साहित्य के इतिहास के प्रति क्योंकि स्पष्ट साहित्यिक आदर्शों के प्रधानता से अनभिज्ञ से अभिज्ञात होगा। तो जब हमने साहित्य इतिहास लेखन वाले पोर्शन को देखा था कि इनके इतिहास ग्रंथों से आप ही इसको याद रख सकते थे कि इनकी जो पद्धति रही है वो किस किस प्रकार की रही है। साहित्य शास्त्र सॉरी जो आपकी दर्शन शास्त्र जिसको हम कहते हैं उस पद्धति की बात की गई थी, तो इन्होंने ये बात यहाँ पर कही। ठीक है, तो ये हो गया साहित्य इतिहास से संबंधित। इसके बाद आता है आदिकाल से संबंधित दो ही प्रश्न रहे हैं आपको। एक प्रश्न ये पूछा था कि कवि पुष्पदंत का संबंध ये जैन साहित्य से थे, ये आपको याद रखना है। ठीक है, इसमें कोई मुश्किल प्रश्न था ही नहीं है, बहुत आसान सा प्रश्न था। इसके बाद आता है चौदहवीं से दसवीं से चौदहवीं शताब्दी तक। तो यहाँ पर जहाँ मतलब ये तो शुक्ल की ही पंक्ति है, इसमें क्या ही देखना था, शुक्ल आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास, उससे ये प्रश्न रहा है। ठीक है, लड़के उससे कुछ खींचे रहते थे, तो ये घीसा नामक जो इनका एक रेखाचित्र था उससे ये संबंधित प्रश्न है देखना, अतीत के चलचित्र में शामिल है घीसा, इससे संबंधित यहाँ पर प्रश्न जो है ये पूछा गया है। तो यहाँ पर ये बोला गया है कि उसमें समझाने के का जो प्रमुख संकेत है वो क्या था, क्योंकि उसके पिता की मृत्यु के एक वर्ष बाद घीसा के पैदा होने का अपवाद, तो इस वजह से जो है ये क्या था, यहाँ पर समझाने की बात को बताया गया है कि घीसा कैसे पैदा हो गया भाई, जबकि उसके पिता ही एक वर्ष पहले जो है मर चुका था उसकी जन्म से। ठीक है, तो ये इस वजह से। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर जो जीवनी से संबंधित है देखना, ये भी ज़्यादा आसान मतलब ज़्यादा मुश्किल वैसे उतना नहीं था, है ना। जिसने जीवनियाँ पढ़ी होंगी, मैंने पहले भी बोला था कि पंद्रह जीवनियाँ हैं जो शुरुआती मैंने बताई थी, उसी में ही आपका ये चीज़ें हो जानी थी कि कलम का मजदूर, इसको याद रखने की ट्रिक भी बताई थी कि बाप के लिए जो पिता क्या होता है वो एक सिपाही होता है, तो कलम का सिपाही अमृत राय उसने लिखी अपने पिता के लिए। पत्नी क्या चाहती है कि अपना उसका जो पति है वो हमेशा घर में रहे, ठीक है, तो प्रेमचंद घर में शिवरानी देवी ने लिखी। दूसरों के लिए वो मजदूर ही है, तो मदन गोपाल ने कलम का मजदूर उसके लिए लिखा। यही युगम सही था, नीचे जाने की जरूरत ही नहीं थी। आवारा मसीहा पाठ्यक्रम में शामिल था तो शरदचंद्र चट्टोपाध्याय, ठीक है, उसके जीवन पर आधारित है। ठीक है, तो इसको आपने देखना, और ये विष्णु प्रभाकर की है ना कि विष्णु शर्मा की। ठीक है, ऐसे करके आप इसको ध्यान में रखना था। चलिए अगला प्रश्न क्या था, आ, कृति और कृतिकार की दृष्टि से असंगत युगम यहाँ पर कौन सा था? तो नंगा तलाई का गांव विश्वनाथ त्रिपाठी की है, गालिब छोटी शराब रविंद्र कालिया, तुम्हारा परसाई कांति कुमार जैन, याद हो कि याद न हो हरिशंकर परसाई की नहीं है, ये उदय जो सॉरी जो आपका काशीनाथ सिंह है उनकी ये रहेगी। ठीक है, और ये किस प्रकार की रचनाएं हैं, ये हैं आपकी संस्मरण संस्मरणात्मक रचनाएं, तो संस्मरण से भी आपको एक प्रश्न जो है ये पूछा हुआ है, देखना यहाँ पर। इसके बाद आता है विमर्शों के केंद्र में आग्रह है, तो जो भी विमर्श से संबंधित यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है देखना, इसके केंद्र में जो है वो कौन सी चीज़ रखी गई है, तो ये थी आपकी स्वानुभूति। ठीक है, तो स्वानुभूति इसको रखा गया था, हालांकि इसके अलावा और प्रश्न यहाँ से नहीं पूछा गया था। तो ये लगभग लगभग जो हैं कितने प्रश्न रहे आपके, जो 80 क्वेश्चन थे जो कि आपके साहित्य से संबंधित थे, और इन प्रश्नों को देखने के पश्चात आपको समझ में आ गया होगा कि किस किस यूनिट से कितने प्रश्न थे, किसको ज़्यादा ध्यान दिया गया था। अगर एलटी कमीशन के लिए अगर आप इसके बाद तैयारियां करेंगे तो जो भी आपका निर्धारित पाठ्यक्रम रहेगा उस पर थोड़ा सा आपने अच्छे से फोकस करना है एंड आपकी जो अन्य चीज़ें हैं उनको भी आप जो है एकदम से छोड़ नहीं सकते, इस बात पर भी आप जोर रखें। भाषा और जो आपका काव्यशास्त्र है वो बहुत ज़्यादा रहा है ना इस बारी, और जो आपका भक्ति काल से संबंधित प्रश्न थे वो भी बहुत ज़्यादा रहे और आधुनिक काल को ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर रखा गया था, तो उसको आप एक बार ज़रूर देखिएगा। बाकी जो उपन्यास इत्यादि इत्यादि चीज़ें हैं उनको भी आपको साथ साथ में जो है वो थोड़ा बहुत पढ़ना ही पड़ेगा, जो आपका उपन्यास कहानियाँ पाठ्यक्रम में शामिल है। ठीक है, तो ये था। और एक बार फिर से मैं आपको कहूँगा कि अभी आप ऐसे भी ना सोच लें कि इसमें बहुत ज़्यादा जाने के चांसेस हैं कट ऑफ के और बहुत ही कम आने के हैं, ऐसा नहीं है। मॉडरेट से लेकर के आपका थोड़ा सा हाई लेवल की ओर का ये क्वेश्चन था, मतलब ऐसा आ, पहली बार ऐसा पेपर हुआ। इससे पहले जो प्रश्न पूछते थे अधिकतर प्रश्न जो आपके डायरेक्ट ही होते थे, ज़्यादा यहाँ से नहीं रहता था। ठीक है, तो होप फॉर द बेस्ट सबके लिए जिन्होंने भी एग्ज़ाम ये दिया है और जिसका पहला पेपर क्वालिफाई हो रहा है अच्छे से, तो वो जो है यहाँ पर उम्मीद कर सकता है कि अगर आपके इस पेपर में 50 से 60 के अराउंड भी बन रहे हैं तो आपके चांसेस जो हैं क्वालिफाई होने के बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि बीएड वाले पोर्शन में भी उतनी ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं थी जितना हम लोग सोच रहे थे कि बीएड पोर्शन आपको कहाँ कहाँ से आ जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में बीएड पोर्शन को लेकर के बात करेंगे कि कितनी चीज़ें उसमें बन सकती हैं और कितनी नहीं बन सकती हैं, या कितना आप जो है उसको कर सकते हैं और जो आपका फर्स्ट पेपर है। तो अभी के लिए इतना ही, जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। और अंत में एक और ज़रूरी सूचना, अगर ऐसे कुछ विद्यार्थी हैं जो एल टी टेट की तैयारियां करना चाहते हैं तो वो हमारे पेड कोर्स के साथ जुड़ सकते हैं। हमारी क्लासेस जो है वो पंद्रह से स्टार्ट होने वाली हैं। तो मुझे दीजिए इजाज़त, जय हिंद, जय भारत।